हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके चैनल टी टी प्लेइंग इलेवन में। तो आज मैं बात करने वाला हूँ S K versus M T D match के बारे में। मैं आपको बताऊंगा किस प्लेयर ने किस मैच में कितने रन बनाए हैं और कितने विकेट लिए हैं, और साथ ही साथ मैं दोनों टीमों के प्लेयरों के परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा कि उसकी परफॉर्मेंस किस मैच में कैसी रही है। और मैं लास्ट में आपको ड्रीम इलेवन पर भी टीम बनाकर दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, क्या पता ये वीडियो आपको जीआर भी विन करवा जाए। तो हम स्टार्ट करेंगे वेन्यू से। इसका वेन्यू रहेगा मार्सा स्पोर्ट्स क्लब जो माल्टा शहर में है, और इस सीरीज़ का नाम एशिया टी टेन माल्टा ही है, यूरोपियन क्रिकेट सीरीज़। और दोस्तों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए क्योंकि फाइनल टीम सिर्फ आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। लास्ट में सिर्फ आपको मैं ड्रीम इलेवन पर टीम बनाकर दिखाने वाला हूं, लेकिन लास्ट टीम आपको सिर्फ टेलीग्राम पर मिलेगी। सो लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो पिच के बारे में बात की जाए तो इसकी पिच बैटिंग प्लस पेस रह रही है। जो फास्ट बॉलर है उनको ज़्यादा विकेट मिल रहे हैं स्पिनर की बजाय, तो अपनी टीम में आपको ज़्यादा से ज़्यादा फास्ट बॉलर को रखना होगा और प्लस बैटिंग ऑर्डर को। और हम एवरेज स्कोर के बारे में बात करें तो एवरेज स्कोर साठ से अस्सी के बीच में ही रहने वाला है। वैसे इस क्रीज पर दो सौ का स्कोर भी बन चुका है और इस क्रीज पर छः पे ऑल आउट भी हो चुके हैं, लेकिन एवरेज स्कोर साठ से अस्सी के बीच में ही रहने वाला है। और ये match S K versus M T D का होने वाला है। और दोस्तों अगर टी टेन के मैचों में अगर आपको अच्छा खासा या, या मतलब जी एल विन करना हो तो आपको अपनी टीम में ज़्यादा बॉलरों को चूज़ करना होगा, क्योंकि बॉलर तीन से चार विकेट ले लेता है तो आपको अच्छे खासे पॉइंट मिल जाएंगे, जिससे आप अच्छा खासा विन भी कर जाएंगे। और मेरा मानना है कि आपको बॉलर ही जी एल विन करवाएंगे। आप सभी टी टेन के मैचों का देख सकते हैं, आपको ये देखने को मिलेगा कि ज़्यादा बॉलरों को एज ए कैप्टन रखा जा रहा है ड्रीम टीम में। तो हम स्टार्ट करेंगे एस आई के प्लेइंग इलेवन से। तो इन्होंने अभी तक छः मैच खेले और छः के छः मैच विन, विन मिली है। और दोस्तों एस के आई और एक एम ए आर, ये दोनों ऐसी टीमें हैं जिन्होंने अब तक छः मैच प्ले किए और छः के छः मैचों में जीत हासिल की है। तो हम स्टार्ट करेंगे दोस्तों गोपाल चतुर्वेदी से, इनके प्लेइंग इलेवन से। तो गोपाल चतुर्वेदी के बारे में देखिए, फर्स्ट मैच में नाइन रन बनाए हैं, सेकंड मैच में ट्वेंटी सिक्स का स्कोर बनाया है, थर्ड और फोर्थ मैच में टीम से ड्रॉप थे, फिफ्थ मैच में टेन का स्कोर बनाया और सिक्स्थ मैच में ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका दिया गया। लेकिन गोपाल चतुर्वेदी एक ओपनर प्लेयर हैं, तो गोपाल चतुर्वेदी को हम अपने एक जीएल टीम में एज अ प्लेयर रख सकते हैं। हेड टू हेड प्लेयर पर लगाना हमारे लिए रिस्क होगा, तो हेड टू हेड में हम अवॉइड ही करने वाले हैं। हम बात करें गुरजीत सिंह के बारे में, तो गुरजीत सिंह दोस्तों आप देखिए फर्स्ट मैच में केवल एक रन बनाया था, सेकंड मैच में आठ रन बनाए थे, थर्ड मैच में पाँच रन बनाए हैं और फोर्थ मैच में केवल जीरो नाबाद। और बाद में ना ही बैटिंग का मौका दिया गया ना ही बॉलिंग का। और मेरा मानना है कि गुरप्रीत सिंह को ज़्यादा मौके भी नहीं मिल रहे हैं उनके, और ये भी परफॉर्मेंस में भी नहीं है, तो गुरप्रीत सिंह को अपनी टीम से हम ड्रॉप ही रखने वाले हैं। बात की जाए विक्रम अरोड़ा के बारे में, ये नेक्स्ट प्लेयर। अब देखिए इन्होंने आते ही थर्ड मैच में 55 का खतरनाक स्कोर बना दिया, फोर्थ मैच में इनकी बैटिंग नहीं चली लेकिन दो विकेट निकाल लिए, फिफ्थ मैच में 23 नाबाद बना दी और सिक्स्थ मैच में 25 नाबाद दिए। तो इस प्लेयर की जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। एस के का बहुत ही खतरनाक प्लेयर है ये।
तो हम विक्रम अरोड़ा को अपनी जीएल हो या फिर एसएल हो, इन दोनों में ज़रूर रखने वाले हैं। आप हेड टू हेड में कितना बड़ा भी रिस्क लें तो विक्रम अरोड़ा को अपनी टीम में ज़रूर रखें। और दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ उनके सबसे बड़े स्टार प्लेयर वरुण पार्थ के बारे में। तो आप देखिए, फर्स्ट मैच में सिक्सटी थ्री का स्कोर बनाया, एक विकेट निकाल लिया। सेकंड मैच में ट्वेंटी का स्कोर बनाया, दो विकेट निकाल लिए। थर्ड मैच में बॉलिंग का नहीं मिला, लेकिन बैटिंग से पंद्रह का रन बना दिया। फोर्थ मैच में पैंतीस रन बना दिए। फिफ्थ मैच में फ्लॉप रहे बैटिंग की तरफ से, लेकिन अब देखिए दोस्तों, इनके विकेट नहीं मिला हो, लेकिन 4.5 की इकोनॉमी है, तो इकोनॉमी को भी आपको आपको अच्छे खासे पॉइंट मिल चुके हैं। तो मेरा मानना है कि आपको इकोनॉमी से पॉइंट मिल रहे हो तो वरुण परास जैसे प्लेयर को जरूर उठाएं। और सिक्स्थ मैच में भी 98 का नाबाद स्कोर, और 98 का स्कोर आप सोच सकते हैं टी टेन के मैचों में बहुत बड़ा स्कोर होता है, क्योंकि साठ तो गेंद ही होती है, जिसमें क्या पता किस प्लेयर को बैटिंग और बॉलिंग का मौका दिया जाता है। तो हम बात करेंगे नेक्स्ट प्लेयर आफ्ताब खान के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि वरुण परस्त को आप जीएल हो या एसएल हो, आप मुझे फॉलो करो या ना करो, इनको अपनी टीम में जरूर रखें एज अ कैप्टन। हम बात करेंगे आफ्ताब खान के बारे में। तो आप देखिए, फर्स्ट मैच में फिफ्टीन का स्कोर बनाया है, सेकंड मैच में टेन का स्कोर बनाया है, थर्ड मैच में सेवेंटी नाइन का नाबाद स्कोर बनाया है, फोर्थ मैच में फ्लॉप रहे हैं, फिफ्थ मैच में फिर से ट्वेंटी सॉरी फिफ्टी वन का स्कोर बनाया है, और सिक्स्थ मैच में गेंद नहीं बची थी इसलिए स्कोर नहीं बना पाई, क्योंकि वरुण परास ने सारी गेंद को प्ले कर ली थी। तो आफ्ताब खान को भी अपनी जेल हो या एसएल हो, इन दोनों में रखना ही रखना होगा, क्योंकि काफ़ी धुआंधार प्लेयर हैं, केवल एक ही मैच में फ्लॉप रहे हैं। बात करें अमर शर्मा के बारे में, तो ये देखिए इनका भी अलग ही रिकॉर्ड है। इलेवन नाबाद तीन विकेट, सेकंड मैच में सोलह नाबाद एक विकेट, थर्ड मैच में बैट, बैटिंग का मौका जहां पर फ्लॉप रहे और बॉलिंग का मौका नहीं दिया गया। फोर्थ मैच में फोर जीरो नाबाद तो फ्लॉप नहीं कहने वाला मैं बैटिंग में, फिर से विकेट निकाल लिया। सेकंड मैच फिफ्थ मैच थोड़ी बहुत पिटाई हो गई, लेकिन सिक्स्थ सिक्स्थ मैच में फिर से दो विकेट निकाल लिए। तो अमर शर्मा भी काफ़ी अच्छे खासे विकेट निकाल रहे हैं। तो अमर शर्मा को भी आप जील हो या एसएल हो अपनी टीम में जरूर ट्राई करें। हम बात करेंगे सुमेर खान के बारे में। वैसे दोस्तों सुमेर खान से मेरी उम्मीदें बहुत कुछ ज़्यादा ही थी, क्योंकि पिछले सीजन में जिस जिस हिसाब से इनका बल्ला चला था, ये हर मैच में ओपनिंग पर आने चाहिए थे, लेकिन अभी तक सिर्फ एक मैच ओपनिंग में आए हैं और काफ़ी ज़्यादा स्कोर भी नहीं बना पाया इन्होंने। तो हम देखते हैं इनके करियर को। देखिए आप फर्स्ट मैच में फ्लॉप, सेकंड मैच में फ्लॉप, थर्ड फ्लॉप नहीं है, सेकंड मैच में थ्री नाबाद है तो मैं फ्लॉप नहीं कहने वाला हूँ। थर्ड मैच में बैटिंग का मौका नहीं मिला, फोर्थ मैच ओपनिंग का बैटा मिला, बैटिंग का मौका मिला, जो आपको थर्टी वन का ठीक ठाक बढ़िया स्कोर, बढ़िया स्कोर थर्टी प्लस का स्कोर हो टी टेन के मैचों में तो हम उसे बढ़िया स्कोर ही मानते हैं। फिफ्थ मैच में टीम से ड्रॉप कर दिया और सिक्स्थ मैच में फोर का स्कोर बनाया है। तो मैं इस प्लेयर को फ्लॉप ही करने वाला हूँ सुमेर खान को। लेकिन दोस्तों मेरी उम्मीद बहुत ज़्यादा थी सुमेर खान से। हम बात करेंगे यश सिंह के बारे में। तो इस प्लेयर की जितनी तारीफ की जाए उतने कम है। कंप्लीट ओवर दी जा रही है हर मैच में और अच्छे खासे विकेट निकाल रहे हैं। मैं आपको उनका भी डाटा दिखाने वाला हूँ। फर्स्ट मैच दो ओवर में एक विकेट निकाल लिया, सेकंड मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन थर्ड मैच में केवल तीन गेंदों में दो विकेट निकाल लिए। नेक्स्ट मैच में दो ओवर में तीन विकेट निकाल लिए, नेक्स्ट मैच में दो ओवरों में एक विकेट निकाल ली, नेक्स्ट मैच में दो ओवर में दो विकेट निकाल ली। तो सबसे ज़्यादा विकेट इन्हें ही मिले हैं। तो आप देखिए, आप देखिए एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक तीन, तीन छः और तीन नौ। अभी तक छः मैचों में नौ विकेट निकाल चुके हैं। तो काफ़ी अच्छा खासा डाटा रहा इनका और काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी। तो यश सिंह को भी हम जीएल हो या एसएल हो। और दोस्तों अगर आपको जीएल विन करना है तो अपनी टीम में ऐसे प्लेयरों को उठाएं जिनको ओपनिंग में बैटिंग और ओपनिंग में ही बॉलिंग दी जा रही हो, कंप्लीट दो ओवर दिए जा रहे हों, जिससे आप अच्छा खासा विन कर जाएंगे। हम बात करेंगे उमेर सलीम के बारे में।
तो फ़र्स्ट मैच में ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका मिला। सेकंड मैच में नाइन रन बनाई, थर्ड मैच में ज़ीरो बना बाद, फोर्थ मैच में ज़ीरो, फिफ्थ मैच में बैटिंग और बॉलिंग का मौका नहीं, सिक्स मैच में टीम से ड्रॉप। तो इन्हें भी अपनी टीम से हम ड्रॉप ही रखेंगे। उमेर सलीम को, तो उमेर सलीम को हम जीएल हो या फिर एसएल हो सभी से ड्रॉप ही रखने वाले हैं। बात जाए रेंसी जाकोब के बारे में, तो देखिए फ़र्स्ट मैच में दो ओवरों में एक विकेट निकाली, सेकंड मैच में ड्रॉप कर दिए गए, थर्ड मैच में दो ओवर में दो दो ओवर में केवल तीन रन दिए दोस्तों, वन पॉइंट फाइव इकोनॉमी, और ये बेस्ट इकोनॉमी मानता हूँ मैं, और दो विकेट फिर से निकाल लिए। फोर्थ और फिफ्थ मैच में फिर से टीम से ड्रॉप कर दिया गया, नेक्स्ट मैच में दो ओवर में एक विकेट निकाल लिया। तो जब भी इनको प्ले करवाया गया और उनको ओवर दिए गए हैं तो अच्छे खासे विकेट निकाले हैं रेंसी जोकोब ने। और मेरा मानना है कि अगर इनको कल इनको प्ले का मौका दिया जाए तो अपनी टीम में एज अ कैप्टन जरूर रखें, क्योंकि मैं आपको छः से सात टीमें देने वाला हूं इसका कॉम्बिनेशन, और सात और चार के कॉम्बिनेशन भी आपको टीमें देखने को मिल जाएंगे। लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। हम बात करेंगे अशोक बिश्नोई के बारे में। तो दोस्तों ये एक ऐसा बंदा है जिन्हें जी ओ जेड जैसी टीम को हला दिया था, केवल छः रन पर पेविलियन की तरफ रवाना कर दिया था सारी टीम को ही। आप देखिए इनका डाटा, दो ओवरों में तीन विकेट, दो ओवरों में दो विकेट, दो ओवरों में छः विकेट, छः विकेट दोस्तों, छः विकेट। फोर्थ मैच में बॉलिंग का मौका नहीं मिला और बाद में इनके विकेट ना मिला हो, लेकिन दोस्तों इनको इन्होंने सिस्टम हिला दिया है। छः मैचों में ग्यारह विकेट निकाल चुके हैं, इनका एवरेज तो यश सिंह से भी अच्छा है। तो अशोक बिश्नोई को अपनी टीम में जरूर रखें आप, चाहे इन्हें कैप्टन या वाइस कैप्टन ना बनाए, लेकिन अशोक बिश्नोई को अपनी टीम में जरूर रखना है, चाहे वो एस एल हो या फिर जी एल हो। हम बात करेंगे इंतकाम इसाक के बारे में। तो फर्स्ट मैच में कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन सेकंड मैच में खतरनाक वापसी और चार विकेट निकाल लिए। और दोस्तों मैंने देखा है कि जो प्लेयर आपको पिछले मैच में फ्लॉप लग रहा हो, आप उसको नेक्स्ट मैच में कुछ भी लेते ही नहीं हैं। तो ऐसे दोस्तों इसके लिए अच्छा उदाहरण है हमारे पास इसका इसाक। तो देखिए फर्स्ट मैच में फ्लॉप थे, लेकिन सेकंड मैच में चार विकेट निकाल लिए। तो जिसने भी इनको रखा होगा उसने जरूर जीता होगा। और आप चेक कर सकते हैं, मैंने इनके सेकंड मैच में इनको अपनी टीम में एज अ कैप्टन भी रखा है। मैंने कहा था कि इन्हें पिछले मैच में एक ओवर दिया गया जहाँ पर विकेट ना ही मिली हो, लेकिन सेकंड मैच में अच्छे खासे विकेट निकाल सकते हैं और चार विकेट निकाल लिए। और मैंने अपनी टीम में कैप्टन रखा है और जिसने इस मैच में मुझे फॉलो किया होगा उसने अच्छा खासा विन भी किया होगा। थर्ड मैच में बॉलिंग का मौका नहीं दिया गया। फोर्थ मैच में दो ओवर में दो विकेट निकाल ली गई। फिफ्थ मैच में दोस्तों काफ़ी थोड़ी बहुत पिटाई हो गई और नेक्स्ट मैच में केवल नौ गेंदों में दो विकेट निकाल लिए। तो काफ़ी अच्छी इकोनॉमी और काफ़ी अच्छी गेंदबाजी का दिख प्रदर्शन कर रहे हैं। तो इंतकाम इसाक को अपनी टीम में जरूर रखें। हम बात करते हैं हसीम शहजाद के बारे में। देखिए सेकंड मैच में सेकंड मैच में ना ही बैटिंग ना ही बॉलिंग का मौका दिया गया। थर्ड मैच टीम से ड्रॉप कर दी गई। फोर्थ और फिफ्थ मैच एक ऐसा था जहां पर इनको बॉलिंग का मौका दिया गया और इनको बॉलिंग मैं इन्हीं दो इनिंग में ही कहने वाला हूं दोस्तों, क्योंकि पीछे नहीं मिली है, दो इनिंग में तीन विकेट, और ये काफ़ी अच्छा खासा है क्योंकि आपको 1.5 की एवरेज मिल चुकी है। तो हसीम शहजाद को अपनी टीम में जरूर रखें, चाहे वो जीएल हो या फिर एसएल हो। तो दोस्तों मैंने S S K I playing eleven के बारे में बताया कि किस प्लेयर ने किस टीम में कैसा स्कोर बनाया है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके एक लाइक और सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिलता है और उसी से मोटिवेट होकर मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी टीम प्रोवाइड करता हूं दोस्तों। और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम सिर्फ आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो मैं बात करने वाला हूँ M T D playing eleven के बारे में।
तो इन्होंने अभी तक चार मैच खेले हैं, कुछ कम टीम नहीं है क्योंकि चार मैच जीते हैं और चार मैच जीतना काफ़ी खतरनाक मैं मानता हूँ। और टू लॉस किए हैं, लॉस भी इसलिए किए हैं कि काफ़ी खतरनाक टीम से इनका मैच था। हम बात करेंगे इनके कॉर्नस यूनस के बारे में, ओपनिंग प्लेयर हैं। फर्स्ट मैच में बारह का स्कोर बनाया है, सेकंड मैच में फ्लॉप रहे, थर्ड मैच में सुपर फ्लॉप, फोर्थ मैच में फोर्टी सिक्स का अच्छा खासा स्कोर बनाया, फिफ्थ मैच में थर्टी फाइव का मैं खतरनाक स्कोर इसलिए कह रहा हूँ फिफ्थ मैच का क्योंकि ये नाबाद हैं, आउट नहीं हुए हैं। सिक्स्थ मैच में फिर से ना फिर से फ्लॉप रहे हैं। तो देखिए आप तीन मैचों में ठीक ठाक स्कोर बनाया है, बारह का, छियालीस का और पैंतीस का। तो यूनुस को मैं एक एवरेज प्लेयर कहूँगा। तो आप इन्हें एसआर हो या जीएल हो, इन दोनों में सिर्फ एक आधा प्लेयर ही रखें, इन्हें कैप्टन या वाइस कैप्टन का खर्चा इन पर मत करें जी। हम बात करेंगे अजीम साथी के बारे में। पहले इन्हें बैटिंग ऑर्डर काफ़ी लेट ले जाया जा रहा था, लेकिन पिछले दो मैचों में इनका बैटिंग ऑर्डर अच्छा है। आप देखिए फर्स्ट मैच में पाँच रुपये आउट हो गए, एक विकेट निकाली थी। सेकंड मैच है super flop, third match thirty three का बाद और एक विकेट निकाल लिया। फोर्थ मैच में सेवन रन बल्ले से और तीन विकेट निकाल लिए। फिफ्थ मैच में नाइन का बल्ले से और एक विकेट निकाल लिया। सिक्स्थ मैच में सिक्स नाबाद है, कोई विकेट नहीं मिला हो। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे राइट से प्रॉब्लम हो तो मैं हटा देता हूँ, लेकिन आप देखिए अजीम साथी ने काफ़ी अच्छा खासा डाटा दिखाया है हमें अपने इस मैच में केवल बॉलिंग की तरफ से। तो एज अ बॉलर मैं अजीम साथी की तरफ जाना जरूर चाहूँगा। और एक अजीम साथी एक ऐसा प्लेयर है दोस्तों जिसे ओपनिंग में बैटिंग और फुल टू फुल ओवर भी दिए जा रहे हैं। तो ऐसे ही प्लेयरों को अपनी टीम में आपको उठाना होगा जीएल विन करने के लिए, क्योंकि अगर ये प्लेयर तीस से चालीस का स्कोर बना दे और एक से दो विकेट निकाल ले तो यही प्लेयर आपको जीएल विन करवाने वाला है। हम बात करेंगे नेक्स्ट प्लेयर टर्मिंडर सैपल के बारे में। तो इनके बारे में क्या ही बात करूँ, मैं इनको ड्रॉप ही करता हूँ अपनी टीम से, मैं कोई बात नहीं करता हूँ। केवल थर्ड मैच में ही इन्हें बैटिंग का मौका दिया जहाँ पर इलेवन नाबाद थे। हम बात करेंगे सिरजे पाटिल के बारे में। तो देखिए फर्स्ट मैच में एक रन, सेकंड मैच में एक रन, थर्ड मैच में बैटिंग और बॉलिंग का मौका नहीं, फोर्थ मैच में फोर्टीन, फिफ्थ मैच में कोई बैटिंग बॉलिंग का मौका नहीं, लेकिन सिक्स्थ मैच में ट्वेंटी फाइव का काफ़ी अच्छा खासा स्कोर बनाया है। तो सिरजे पाटिल को अपनी टीम से मैं ड्रॉप रखने वाला हूँ, लेकिन ट्वेंटी फोर स्कोर के कारण मैं अपनी एक जीएल टीम में इन्हें सिर्फ एक एज अ प्लेयर ही रखने वाला हूँ। हम बात करेंगे मिचेल नाजिर के बारे में। तो देखिए अब इनका बैटिंग ऑर्डर भी काफ़ी अच्छा है, केवल टू डाउन आ जाते हैं और फुल टू फुल ओवर भी दिए जा रहे हैं। हर मैच में दोस्तों देख सकते हैं दो ओवर दिए गए हैं, केवल फर्स्ट मैच में एक ओवर दिया गया है, उसके बाद दो दो ओवर दिए जा रहे हैं। तो हम इनके डाटा के बारे में बात करेंगे। फर्स्ट मैच में नाइन अपने बल्ले से और पिटाई हो गई इनकी। सेकंड मैच में थर्टी रन बने बल्ले से थर्टी रन कोई छोटा मोटा स्कोर नहीं टी टी टेन के मैचों में, और थोड़ी बहुत पिटाई हो गई। लेकिन थर्ड मैच में देखिए दोस्तों, थर्ड मैच में इन्हें बैटिंग का मौका नहीं मिला, लेकिन दो ओवरों में एक मेडल निकाल दिया। तो आपको प्लस के बारह पॉइंट यहाँ पर मिल चुके हैं। दो रन दिए हैं, इकोनॉमी के प्लस पॉइंट हो चुके हैं और एक विकेट निकाल चुके हैं, तो आपको प्लस पच्चीस पॉइंट विकेट के हो चुके हैं। तो दोस्तों जिसने भी मिचेल नाजिर को अपनी टीम में रखा होगा, और मैंने इन्हें अपनी टीम में एज आ वॉइस कैप्टन रखा था, आप चेकआउट मार सकते हैं टेलीग्राम पर। और दोस्तों आप मिचेल नाजिर जैसे प्लेयरों को आप ड्रॉप नहीं कर सकते। हम बात करेंगे नेक्स्ट मैचों के बारे में। तो फोर्थ मैच में फ्लॉप रहे थे, फिफ्थ मैच में दो विकेट निकाल लिए थे और सिक्स्थ मैच में कुछ ऐसा ही देखने को हमें मिला। दो ओवरों में एक मैडम और काफ़ी अच्छे खासे पॉइंट मिलकर एक विकेट निकाल दिया था। तो मिचेल नाजिर को अपनी टीम से हम ड्रॉप नहीं रखने वाले हैं किसी भी हालात में। हम बात करेंगे नेक्स्ट प्लेयर रूपन दास के बारे में।
तो सिक्स्थ मैच में ट्वेंटी वन का स्कोर बनाया है और उनके बाद इनका बल्ला नहीं चला है। बल्ला नहीं, बॉलिंग। आप देख सकते हैं दो ओवरों में नाइनटीन का स्कोर नाइनटीन का स्कोर खाया इन्होंने नाइन पॉइंट फाइव की इकोनॉमी से और ये काफ़ी ख़राब इकोनॉमी है। हम बात करेंगे नेक्स्ट अंतरी धर्मराज के बारे में। तो दो नाबाद रहे हैं ये तो क्या ही बात की जाए। हम बात करेंगे सुलेमान मोहम्मद के बारे में। तो थर्ड मैच में ना ही बैटिंग और ना ही बॉलिंग का मौका दिया गया। फोर्थ मैच में दस रन बनाए हैं और फिफ्थ और मैच सिक्स्थ मैच में टीम से ड्रॉप कर दिए गए। इनकी जगह एंथनी धर्मराज को मौका दे दिया गया था। तो हम बात करेंगे सैमुअल अकेलाना के बारे में। तो आप देखिए फोर्थ फ़र्स्ट मैच में चार रन बनाए हैं, सेकंड में काफ़ी अच्छा खासा थर्टी वन का स्कोर बनाया है। बाद में फ्लॉप ही रहे हैं और इन्हें बैटिंग और बॉलिंग का मौका नहीं दिया गया है। तो मैंने टीम से ड्रॉप ही रखने वाला हूँ। हम बात करेंगे नेक्स्ट प्लेयर सैमुअल लेकियात के बारे में। तो आप देखिए ज़ीरो ज़ीरो ड्रॉप ड्रॉप, ना ही बैटिंग ना ही बॉलिंग। तो सैम्यूल लेकियात तो सैमून और सैम्यूल इन दोनों ही प्लेयरों को आप टीम से ड्रॉ पे रखें और मोहित पंचाल को अपनी टीम से ड्रॉ पे रखें। इनका डाटा के बारे में क्या ही बात की जाए। तो मैं तीन, तीनों प्लेयरों को अपनी टीम से ड्रॉ पे रखने वाला हूँ, चाहे वो जीएल हो या फिर एसएल हो। हम बात करेंगे मुत्तु कामरान के बारे में। तो अब देखिए दो ओवरों में चौबीस रन का स्कोर खाया था, काफ़ी पिटे पिटाई हुई थी, लेकिन सेकंड मैच में काफ़ी अच्छी इकोनॉमी रही और आपको अच्छे खासे पॉइंट दिए गए। थर्ड मैच में बैटिंग बैटिंग और बॉलिंग का मौका नहीं दिया गया। फोर्थ मैच में थर्टीन का स्कोर अपने अपने बल्ले से बनाया और दो ओवरों में तीन विकेट भी निकाल लिए। तो अच्छे खासे विकेट भी निकाल लिए और रन थोड़े ज़्यादा खाए हैं, लेकिन तीन विकेट निकाल लिए। आपको अच्छे खासे पॉइंट मिल चुके हैं और बल्लेबाजी भी तेरह रन बनाए हैं। फिफ्थ मैच में एक ओवर में एक विकेट निकाल ली। सिक्स मैच में कोई विकेट नहीं मिली। तो मुत्तु कामरान को अपनी टीम में एज अ प्लेयर ही रखें, इन्हें कैप्टन या वाइस कैप्टन का दर्जा मत दीजिए। इन्हें मुत्तु कामरान को हमारी टीम में एज अ प्लेयर ही रखने वाला हूँ। तो मैं बात करूँगा नेक्स्ट प्लेयर लेजर सैनून के बारे में। तो देखिए इनको केवल दो मैचों में, तीन मैचों में प्ले का मौका दिया गया, जहाँ पर ना ही बैटिंग ना ही बॉलिंग दी गई। तीन मैचों में टीम से ड्रॉप दी है। फर्स्ट मैच दो ओवर में एक विकेट निकाला है और फिफ्थ मैच में कोई विकेट नहीं मिला है। तो लेजर सर उनको भी अपनी टीम में एज अ प्लेयर रखें। क्या पता इन्हें कल दो के दो ओवर दे दिए जाएँ, शायद खेलने के टीम से ड्रॉप भी रह सकते हैं। अगर इन्हें मौका दिया गया तो क्या पता दो ओवर दे दिए जाए और एक से दो विकेट निकाल लें। तो लेजर सर उनको अपनी टीम में जरूर रखें। तो बात की जाए फैजल नईम के बारे में, तो फर्स्ट मैच जीरो नाबाद है, एक विकेट निकाल ली। सेकंड मैच में बहुत खतरनाक पिटाई हो गई। थर्ड मैच में दो ओवरों में दो विकेट निकाल ली। थर्ड फोर्थ मैच में थोड़ी बहुत पिटाई हो गई। फिफ्थ मैच में दो ओवरों में तीन विकेट निकाल लिए और सिक्स्थ मैच में भी दो ओवरों में दो विकेट निकाल लिए। तो फैजल नईम को भी अपनी टीम से जरूर रखें और मेरा मानना है कि इन्हें एक, एक टीम में एज अ वाइस कैप्टन भी जरूर लें, क्योंकि हम छः से सात टीमें जीएल के लिए इन्वेस्ट करने वाले ही हैं। हम बात करेंगे अतीफ सरजी के बारे में। तो फर्स्ट मैच में एक रन बनाए हैं, उसके बाद इनके काफ़ी अच्छी खासी पिटाई हो गई, उसके बाद टीम से ड्रॉप ही चल रहे हैं हर मैच में। तो दोस्तों आप बता दीजिए क्या मैं इनका डाटा काट दूँ यहाँ से, लेकिन मैं इसलिए नहीं काट रहा, क्या पता इनके नेक्स्ट मैच में खिला ले खिला खेलने का मौका दे दिया जाए। हम बात करेंगे सलमान खान के बारे में। तो दोस्तों सलमान खान को आप छोटे में मत लीजिए, फिल्म इंडस्ट्री में भी खतरनाक है और यहाँ पे बॉलिंग में भी खतरनाक है। देखिए थर्ड मैच में एक ओवर में दो विकेट निकाली है, सिर्फ एक ओवर में। फोर्थ मैच में केवल सात गेंदों में तीन विकेट निकाले हैं और चार रन दिए हैं। नेक्स्ट मैच में आठ बॉलों में एक विकेट निकाला है। बाद बाद में उनको विकेट ना मिला हो, लेकिन सलमान खान को मैं हल्के में ना लेकर अपने टीम का कैप्टन भी बनाकर रखने वाला हूं। तो दोस्तों मैंने आपको SKI VS MTD match के बारे में बताया कि किस प्लेयर ने कैसा दिखाया है, साथ ही साथ मैंने आपको बताया कि कौन सा प्लेयर आपको एसएल और जीएल के लिए अच्छा रहने वाला है। तो मैं आपको ले लेता हूँ ड्रीम इलेवन पर।
तो मैं आपको ले आया हूँ ड्रीम इलेवन पर। मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इस झील को विन कर सकते हैं। अगर आपको झील विन करना है तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि फाइनल टीम सिर्फ आपको टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो हम टीम को क्रिएट कर लेते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन से विकेट कीपर, कौन से बैट्समैन, कौन से ऑलराउंडर, कौन से बॉलर को चूज़ करना है। तो हम स्टार्ट करेंगे विकेट कीपर से। हमारे पास यहाँ पर दो ऑप्शन है, आफ्ताब खान और यश सिंह। लेकिन आफ्ताब खान को सिर्फ बैटिंग दी जा रही है, लेकिन यश सिंह को बॉलिंग का मौका भी दिया जा रहा है। तो मैं यश सिंह को ही उठाने वाला हूँ। मैं बात करूँगा बैट्समैन के बारे में। तो बैट्समैन में हमारे पास ज़्यादा कुछ अच्छे ऑप्शन नहीं है, केवल यहाँ पर एक ही ऑप्शन अच्छा है, वो भी यूनस का, क्योंकि इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी अच्छा है। लेकिन हमें तीन बैट्समैन को उठाना ही होगा ड्रीम के ड्रीम ड्रीम इलेवन के हिसाब से। तो मैं गुरप्रीत सिंह और सुमेर खान को उठा लेता हूँ। लेकिन मैं चाहूँगा कि मैं एमटीडी के प्लेयर को उठाऊँ, लेकिन यहाँ पर सैमुअल लेके आता है और इन्हें बैटिंग और बॉलिंग का मौका नहीं दिया जा रहा है और हमारे पास और ज़्यादा ऑप्शन भी नहीं है। लेकिन धर्मराज, जहाँ पर हम, हमारे पास ऑप्शन है धर्मराज, लेकिन धर्मराज पे हमें भरोसा नहीं है कि ना ही बैटिंग ना ही बॉलिंग दी जाए। लेकिन समीर खान को पिछले मैच में ओपनिंग में लाया गया था, शायद इस मैच में भी ओपनिंग में ला दिया जाए। तो मैं चार ऑलराउंडर उठाने वाला हूँ दोस्तों, वरुण पसाता को, मिचेल नाजिर को, अमर शर्मा को और अजीम साथी को, क्योंकि मैंने चार इसलिए उठाए हैं ऑलराउंडर को क्योंकि जितने हमारी टीम में ज़्यादा ऑलराउंडर होंगे उतने ही हमारे जीतने के चांस ज़्यादा होने वाले हैं। तो मैं रेंसी जाकोब को उठाना चाहूँगा क्योंकि अभी तक सिर्फ दो मैचों में प्ले का मौका दिया गया जहाँ पर इन्होंने अच्छे खासे विकेट निकाले हैं। मैं फैजल नईम और अशोक विष्णोई को उठाना चाहूँगा। हमारे पास दोस्तों यहाँ पर मुथु कामरा जैसा भी प्लेयर है, लेकिन मुथु कामरा की जगह मैं ज़्यादा रेंसी जाकोब की तरफ जाना चाहूँगा क्योंकि दो ही मैचों में अभी तक मौका दिया गया है। आप सोच रहे होंगे कि मैंने सात और चार का कॉम्बिनेशन बना दिया है, लेकिन मैंने अच्छे अच्छे प्लेयरों को उठाया है हर, हर टीम में। तो हम टीम का प्रयोग कर लेते हैं। तो टीम का प्रयोग करने के बाद आप देखते हैं एक विकेट कीपर, तीन बैट्समैन, चार ऑलराउंडर और तीन बॉलर को उठाया है। तो दोस्तों ये अनडिफिटेबल इलेवन होने वाली है। तो हम बात कर लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। तो अपनी टीम का वो कैप्टन मैं वरुण को रखने वाला हूं दोस्तों, और एज ए वाइस कैप्टन मैं मिचेल नाजिर की तरफ जाना चाहूँगा, क्योंकि मिचेल नाजिर को इनका बैटिंग ऑर्डर भी टू डाउन के बाद है और बॉलिंग का मौका भी दिया जा रहा है, तो इन्हें अपनी टीम में ज़रूर रखें। तो दोस्तों मैंने आपको दोनों टीमों के बारे में बताया कि किस टीम में कैसा प्लेयर क्या कर रहा है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। लिंक इन डिस्क्रिप्शन जाइए, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। Thank you for watching.